आपकी राजनीतिक सफर 30 से 35 सालों की रही, कैसा रहा उन 35 सालों का अनुभव? क्या लग रहा है इस बार ये 15 सालों का रिकॉर्ड जिस तरह से कायम है वो टूटेगा?
प्रजातंत्र में जनता मालिक है, सर्वोपरि है।
आप लगातार barkagaon vidhansabha से 15 साल विधायक रहे, उसी बीच आपको सर्वश्रेष्ठ विधायक की उपाधि भी मिली, लेकिन बड़कागांव को कोई उपलब्धि हासिल नहीं हुई, ऐसा क्यों?
मैं पंद्रह साल विधायक रहा और मैं जो किया वो जनता के समक्ष है। जनता के सहयोग से मैं चूड़ा गुड़ जनता को खिला करके और वन विभाग से मैं उस रोड को जो है सो पीच करवा दिया।
तो लेकिन हार का कारण क्या?
आप, मैं किसी को आज तक जीवन में शराब नहीं पिलाया, किसी को मांस नहीं खिलाया, किसी को पैसा नहीं बांटा।
हम्म। हम्म। एक समय ऐसा था कि राज्य में भी आपकी सरकार थी और केंद्र में भी बीजेपी की सरकार रही, फिर भी महोदी का मुद्दा बरकरार रहा।
कोई मुसलमान जो है सो जुलूस रोकने के लिए नहीं आया। रोका तो है प्रशासन और ये विधायक के इशारे पर रो-, रोका है।
जब आपकी सरकार थी उस समय भी प्रशासन रोकता था?
प्रशासन जो है, प्रशासन रोकता था।
उस समय भी।
हाँ, मोदी के मुसलमान, हिंदू मुसलमान का जो जो डिमांड था, जैसे रास्ता का डिमांड था, आपका कब्रिस्तान का बाउंड्री का डिमांड था, सारा डिमांड डीसी ने पूरा किया।
रामनवमी के 4-5 दिन 10 दिन तक चलता है, उसके बाद फिर इसको ठंडे बस्ते में डाल दिया जाता है, फिर रामनवमी आता है, फिर उसी तरह से उग्र हो जाती है।
अरे भाई, तो भाजपा की सरकार अगर इस बार बन गई तो रामनवमी का जुलूस इस बार निकलेगा।
बीजेपी ने मोदी के मुद्दे को वोट बैंक बना लिया है,
ये, ये गलत बात है, बिल्कुल गलत बात है। भाजपा विकास का, विकास पर विश्वास करती है, विनाश पर विश्वास नहीं करती है, विकास पर विश्वास करती है।
नहीं नहीं चाहते। हम्म।
हम जब तक रहे, पंद्रह साल रहे, मैं प्रयास करते रहा, लेकिन नहीं हुआ।
आप भी यही चीज़ बोल रहे हैं कि हम प्रयास कर रहे हैं, और अभी वर्तमान में जो कांग्रेस विधायक है वो भी कह रहे हैं कि हम प्रयास कर रहे हैं।
आलमगीर आलम डीजीपी को फ़ोन किया, डीजीपी एसपी को फ़ोन कर दे और इसी मामला में बिगड़ गया, नहीं तो जुलूस तो निकल ही गया था।
बड़कागांव में योगी जी एक नारा देकर गए, बटेंगे तो कटेंगे, इसका क्या तात्पर्य है?
चाहे हिंदू हो, चाहे मुसलमान हो, चाहे सिख हो, चाहे ईसाई हो, हम सभी को लेकर के चले हैं, क्योंकि हम भारत माता के सभी संतान हैं। तो मतलब है कि
कौन काट रहा है हिंदुओं को? बोल रहे हैं हिंदुओं को काट रहे हैं, हिंदू खतरे में है,
अरे नहीं भैया, वो सब जो है सो न,
तो चुनावी जुमला बोलेंगे इसको?
जो भी कहिए, आप उतने बड़े नेता का हम कोई विरोध नहीं करते।
विस्थापन, बेरोजगारी और कंपनी के खिलाफ एक भी शब्द नहीं बोले योगी जी, ऐसा क्यों? कौन
योगी जी के दिमाग में इस बात को नहीं डाला गया।
कौन? आप भी तो, आप भी मंच साझा कर रहे थे, यहाँ के जो वर्तमान सांसद हैं वो भी यहाँ पे थे, उसके बाद और भी बहुत सारे लोग मंच पे थे, तो क्या किसी ने भी नहीं बताया उनको कि यहाँ पे विस्थापन का इतना बड़ा मुद्दा है, बेरोजगारी का मुद्दा है, पलायन का मुद्दा है, प्रदूषण का मुद्दा है?
हम भी, हम भी थे। विस्थापन का समस्या तो जो स-, ये तो इस क्षेत्र के लिए सबसे बड़ी समस्या है, इससे बड़ी समस्या कुछ नहीं होती।
हम्म। एनटीपीसी को सबसे पहले अपने घर में ऑफिस खुलवाने वाले बीजेपी के विधायक loknath mahto ही थे।
जब यहाँ कोई कंपनी नहीं था तो यही जसवंत सिन्हा को लाया गया था और नारा लगाता था, पकरी बरवाडी कोलवरी खुलना होगा, खुलना होगा। जब पकरी बरवाडी कोलवरी जो है सो आया तो फिर कहने लगे जान देंगे जमीन नहीं देंगे।
एनटीपीसी के खिलाफ चीता सत्याग्रह होती है बाजार टांड में, आप भी उसमें शामिल थे।
क्या निष्कर्ष निकला उसका?
हम लोग के ज़मीन पर जो कोयला है वही हम लोग का दुश्मन है। जब खरीद बिक्री हुआ तो रजिस्टर हुआ, उसको सरकार मान रही गरमजुरवा, इससे दुर्दिन क्या होगा? हम लोग तीन आदमी गए थे चंपई सोरेन से मिलने के लिए। आप लोग जो है, हम लोग बड़कागांव केरेडारी हजारीबाग में जल रहे हैं और आप लोग जो है सो कुछ नहीं कर रहे हैं।
राज्य में भी बीजेपी की सरकार रही, केंद्र में भी बीजेपी की सरकार रही, लगातार सांसद भी बीजेपी के ही रहे, लेकिन barkagaon vidhansabha में जनता की जो समस्या है एनटीपीसी के खिलाफ वो जस की तस बनी हुई है, अभी भी बनी हुई है।
टंडवा में ही, टंडवा में आपका एनटीपीसी गरमजुरवा का भुगतान कर रहा है रैयती मान्यता के तहत, कोडरमा में डीवीसी भुगतान कर रहा है और जो है सो हजारीबाग में लगता है कि केरेडारी बड़कागांव झारखंड से अलग है। ये हमको कहिए, हम अभी पेपर दे देने के लिए तैयार है। राज्य के अंदर विधानसभा और देश के अंदर लोकसभा होता है, ये आवाज़ वहाँ गूंजना चाहिए। ये विधायक को पता नहीं है। विनोबा भावे के माध्यम से जो गरीब लोग थे उसको भूमि दान मिला, आज उसका भी जमीन छीना रहा है। झारखंड सरकार ने गरमजुरवा जमीन पकरी बरवाडी में 20 एकड़ 12 डिसमिल जमीन दिया है, जो लीज पर दिया है। और लीज का रेट सुनेंगे, आठ लाख उनचालीस हजार दो सौ सड़सठ रुपये प्रति एकड़ प्रति वर्ष।
तो सात आठ पहले तो फिर रघुवर दास की सरकार रहेगी।
अब चाहे जिसकी भी सरकार हो, रघुबर दास रहे या कोई दास रहे, हमारा कहना है कि सरकार चाहे जो भी हो, लेकिन सरकार ने उसको लीज पर दिया था, हमारा ज़मीन लीज पर क्यों नहीं?
हम्म। तो आप तो अपनी ही सरकार का विरोध कर रहे हैं।
हम जनता के जब प्रतिनिधि हैं, जनता के सेवक हैं, तो हम जनता हित की बात करेंगे कि सरकार हित की बात करेंगे?
तो रघुवर दास जिसमें लैंड बैंक बना रहे थे उसमें विरोध क्यों नहीं किया था बीजेपी ने?
मैं उनको भी नहीं छोड़ा।
इससे पहले रघुवर दास की सरकार रही, उस समय आप कह रहे हैं कि हमने प्रयास किया। अगर अभी झारखंड में अगर बीजेपी की सरकार बनती है तो कैसे करेंगे इसको आप? लैंड बैंक हटाएंगे आप?
गरमजुरवा जमीन का समस्या समाधान होगा और नहीं तो जनता के हित के लिए चाहे सरकार में कोई भी हो, उसका जो है सो हम उसके साथ हैं।
हम्म। जब ये कट ऑफ डेट रखा गया था उस समय आपने उसका विरोध क्यों नहीं किया?
कोई कंपनी का दलाली करेगा, कोई कुछ करेगा तो समस्या का समाधान होगा कि जिसके लिए जो है सो हम माने ये हैं वो सोया हुआ है और जो जिसके समर्थन में हम कर रहे हैं वो जो है सो जगा हुआ है।
कर रहे हैं, हाँ। नेता लोग की एंट्री होती तो नेता लोग आंदोलन को बेच देते हैं, फील्ड में घूम रहे हैं।
loknath mahto को कोई खरीद नहीं सकता है, इतने बात बताते हैं। हिम्मत है कंपनी को खरीदने का।
झारखंड में चुनावी माहौल चल रहा है। आज हम पहुंचे थे barkagaon vidhansabha. फ्रेम में आपको एक शख्स दिख रहे होंगे, परिचय के मोहताज है नहीं, बीजेपी से पंद्रह साल विधायक रहे हैं, पूर्व विधायक श्री loknath mahto जी हमारे साथ हैं। दादा, सबसे पहले तो आपको झारखंडी जोहार। आपकी राजनीतिक सफर तीस से पैंतीस सालों की रही, कैसा रहा उन पैंतीस सालों का अनुभव?
पैंतीस साल के देखिए, हम भी पैंतीस साल में हम देखे कि हमारे पहले रविंद्र कुमार जी विधायक थे और वो भी पंद्रह साल रहे। पंद्रह साल संयोग से जनता हमको भी सेवा करने का मौका दिया और हमको हारने के बाद 2009 में उसके बाद जोगेंद्र साहब विधायक हुआ, उसके परिवार के लोग विधायक बनते आ रहे हैं।
लेकिन पंद्रह सालों का जो रिकॉर्ड है वो सिर्फ सिंगल आदमी को क्या लग रहा है इस बार कि पंद्रह सालों का रिकॉर्ड जिस तरह से कायम है वो टूटेगा, किसी और के हाथ में सत्ता परिवर्तन होने की आशंका है?
उसमें कोई दो राय नहीं है, क्योंकि अगर अच्छा काम करता तो जनता, प्रजातंत्र में जनता मालिक है, सर्वोपरि है, और अगर अच्छा काम हुआ होगा तो जनता बताएगी, और अगर गलत काम हुआ तो निश्चित रूप से उसका हार तय है।
आप लगातार बड़कागांव विधानसभा से पंद्रह साल विधायक रहे, उसी बीच आपको सर्वश्रेष्ठ विधायक की उपाधि भी मिली, लेकिन बड़कागांव को कोई उपलब्धि हासिल नहीं हुई, ऐसा क्यों?
नहीं, मैं जब तक जो है, मैं पंद्रह साल विधायक रहा और मैं जो किया वो जनता के समक्ष है। आज आप जानते हैं कि बड़का गांव से पतरातू जाने के लिए किधर से आप जाते थे? आप हजारीबाग, कुज्जू, मांडू, रामगढ़ होते हुए भुरकुंडा होकर के पतरातू जाते थे। लेकिन हमारे प्रयास से आपका उस समस्या का समाधान रोड बना के कर दिया। दूसरा बात है, हम ऐसा नहीं सिर्फ बड़के गांव में नहीं किए हैं, अब पतरातू में देखते होंगे कडरू से बड़का काना, कडरू के लोग बड़का काना आना होता था तो भुरकुंडा होकर के नीमी हो अथी आपका चिकोर होते हुए भुरकुंडा होकर के आपका बड़का काना जाता था। और अगर बड़का काना के लोग कडरू जाना होता था तो वही रास्ता से घूम के जाता था। लेकिन जनता के सहयोग से मैं चूड़ा गुड़ जनता को खिला करके और वन विभाग से मैं उस रोड को जो है सो पीच करवा दिया। आज कडरू से आपका बड़का काना जाने में आने में हमको लगता है दस मिनट समय नहीं लगता है। इतना ही नहीं, उस तरह का काम हम बहुत किए। आप देखते होंगे चोरा टोंगरी, उरेज, देवगढ़, पचंडा जो है ये सब रोड नहीं था, लेकिन हम सीसीएल के सहयोग से और उसका डोजर डंपर लेकर के सब जगह में रोड बना दिया।
तो लेकिन हार का कारण क्या मानते हैं?
आप हमारा देखिए हार का कारण, हार का कारण है कि मैं किसी को आज तक जीवन में शराब नहीं पिलाया, किसी को मांस नहीं खिलाया, किसी को पैसा नहीं बांटा।
हम्म। हम्म। हम्म।
आज हाँ, हम कभी किसी को पिलेबे नहीं किए हैं।
उस वक्त जिस वक्त आप विधायक थे।
विधायक रहते नहीं रहते, हम किसी को आज तक शराब पिलाया ही नहीं, मैं मांस खिलाया ही नहीं, मैं पैसा बांटा ही नहीं, मैं लिया ही नहीं तो बांटूंगा क्यों?
मतलब स्वेच्छा से आपको अगर वोट देना है तो ठीक है, अगर काम के ऊपर वोट देना है तो दे, नहीं तो नहीं दे।
हाँ ठीक, हाँ वही किया।
एक और सवाल है दादा, पंद्रह साल आप बीजेपी से विधायक रहे, लगातार बीजेपी के सांसद भी रहे। एक समय ऐसा था कि राज्य में भी आपकी सरकार थी और केंद्र में भी बीजेपी की सरकार रही, फिर भी महोदी का मुद्दा बरकरार रहा।
देखिए, हम लोग लगातार जो है, ये तो बिल्कुल सत्य बात है, रास्ता एक ही है, उसी रास्ते से हिंदू मुसलमान पैंसठ दिन आना जाना, साल में पैंसठ दिन आना जाना करते हैं। एक रामनवमी के दिन, और वहाँ के मुसल, मुसल, मुस्लिम समुदाय का कहना है कि हम लोग तो नहीं रोकते हैं, प्रशासन रोकता है। और, और इस बार जो है आपका 2024 में आपका मोदी का रास्ता होकर के हम लोग जुलूस निकाले भी, और कोई मुसलमान जो है सो जुलूस रोकने के लिए नहीं आया। रोका तो है प्रशासन, और ये विधायक के इशारे पर रो-, रोका है।
तो जब आपकी सरकार थी उस समय भी प्रशासन रोकता था?
उस समय देखिए, उस समय भी प्रशासन जो है, प्रशासन रोकता था।
उस समय भी रघुवर दास के टाइम पे पहली बार झारखंड में ऐसी सरकार बनी रघुवर दास के टाइम पे जो पाँच साल पूर्ण चली।
हाँ। हाँ, रघुवर दास के कार्यकाल में रघुवर दास डीसी को फ़ोन किए, और उस समय शुक्ला साहब डीसी थे, और डीसी ने लगातार प्रयास किया, और उन लोग का ट्रांसफ़र पोस्टिंग का मामला उठता है। मान लीजिए कि हम लोग प्रयास करते हैं रामनवमी के समय, उसके बाद जो है सर रामनवमी के बाद जो है सो उसका बदल ट्रांसफ़र पोस्टिंग हो गया, लेकिन शुक्ला साहब डीसी मोहदी के मामला लेकर के बहुत प्रयास किया, और उसी बीच में मोहदी के मुसलमान, हिंदू मुसलमान का जो जो डिमांड था, जैसे रास्ता का डिमांड था, आपका कब्रिस्तान का बाउंड्री का डिमांड था, सारा डिमांड डीसी ने पूरा किया।
लेकिन आप लोग भी तो उसी तरह कर देते अगर आप डीसी के ऊपर आरोप लगा रहे हैं कि उनका ट्रांसफर
हम डीसी के ऊपर आरोप नहीं, मैं कहा रहा हूँ शुक्ला साहब डीसी ने काफ़ी प्रयास किया।
किया लेकिन नहीं हुआ।
हाँ, प्रयास तो आपका रामनवमी का जुलूस, तो रामनवमी का जुलूस निकालने के लिए दो दिन समय रहता है, उसी बीच में नहीं निकलेगा, आगे पीछे नहीं निकलेगा।
हम्म। लेकिन लेकिन आप लोग भी उसको ठंडे बस्ते में डाल देते हैं कि अगर ये हर एक साल इस तरह से होता है तो फिर रामनवमी के चार पाँच दिन दस दिन तक चलता है, उसके बाद फिर इसको ठंडे बस्ते में डाल दिया जाता है, फिर रामनवमी आता है फिर उसी तरह से उग्र हो जाती है।
अरे भाई तो लेकिन इतना जान जाइए, भाजपा की सरकार अगर इस बार बन गई तो रामनवमी का जुलूस इस बार निकलेगा।
लेकिन दादा लोग सवाल पूछ रहे हैं कि जब सरकार में आप बैठे थे, अगर केंद्र में भी आपकी सरकार थी, सांसद भी आपके थे, लेकिन सिर्फ विधायक नहीं थे, फिर भी इस मसले को सॉल्व किया जा सकता था।
देखिए, हम लोग प्रयासरत हैं और इस समस्या का समाधान निश्चित रूप से सुलभ होगा।
हम्म। कांग्रेस आरोप लगा रही है कि बीजेपी ने मोदी के मुद्दे को वोट बैंक बना लिया है, आपकी क्या राय है?
हाँ, नहीं,
हमेशा वोट बैंक के लिए इस्तेमाल करती आ रही है।
ये ये गलत बात है, बिल्कुल गलत बात है, ऐसी बात नहीं है।
लेकिन वो कहते हैं कि वो लोग सॉल्व करना ही नहीं चाहते।
भाजपा विकास का, विकास पर विश्वास करती है, विनाश पर विश्वास नहीं करती है, विकास पर विश्वास करती है।
हम्म। लेकिन सवाल उठ रहा है कि अगर भाजपा विकास पे सवाल करती है तो इस मुद्दे को इतना दिन तक लटकाया क्यों गया?
हमारा कहने का मतलब है कि देखिए, अब रह गया कि हम जब तक रहे, पंद्रह साल रहे, मैं प्रयास करते रहा, लेकिन नहीं हुआ, अलग चीज़ है।
लेकिन आप भी यही चीज़ बोल रहे हैं कि हम प्रयास कर रहे हैं और अभी वर्तमान में जो कांग्रेस विधायक है वो भी कह रहे हैं कि हम प्रयास कर रहे हैं, तो आखिरकार नुकसान।
नहीं, देखिए, इस बार का जो है, इस बार तो जुलूस निकल ही गया था और शांतिपूर्ण ढंग से निकल गया था।
हम्म
वहाँ के मुसलमान ने किसी ने कोई विरोध नहीं किया, लेकिन विधायक के इशारे पर आपका क्या नाम है, वो फ़ोन किए जो है सो मंत्री जी जो जेल में है, क्या नाम है उनका, आलमगीर आलम को, और आलमगीर आलम डीजीपी को फ़ोन किए, डीजीपी एसपी को फ़ोन कर दिए और इसी मामला में बिगड़ गया, नहीं तो जुलूस तो निकल ही गया था।
हम्म हम्म आलमगीर आलम। तो लेकिन यहाँ विवाद ये है कि जुलूस लाइसेंस के साथ निकले, ऐसे ना निकले।
अरे तो भाई जुलूस लाइसेंस तो देना प्रशासन का काम है, जनता का काम तो जनता का डिमांड करना काम है। जनता ने डिमांड किया, प्रशासन ने लाइसेंस नहीं दिया, तो प्रशासन का काम है। ये तो जनता का काम है नहीं, जनता का मांगना काम है।
बड़कागांव में योगी जी एक नारा देकर गए, बटो बटेंगे तो कटेंगे, इसका क्या तात्पर्य है?
नहीं, मैंने वो एकजुटता के बारे में कहा कि हिंदू समाज एकजुट होकर के रहे। और देखिए, हम तो एक ऐसा प्रतिनिधि कि हम जब तक रहे, चाहे हिंदू हो, चाहे मुसलमान हो, चाहे सिख हो, चाहे ईसाई हो, हम सभी को लेकर के चले हैं, क्योंकि हम भारत माता के सभी संतान हैं। और जब भारत माता के संतान हम तो आपस में भाई हैं, हम एक दूसरे का दुश्मन थोड़ी है। ऐसा कहीं हमको बता दीजिए, मैं पंद्रह साल विधायक रहा, किस गांव में हम जो है इग्नोर करके चला या वहाँ विकास नहीं किया।
लेकिन बटेंगे तो कटेंगे तात्पर्य लोग गलत अर्थ निकाल रहे हैं।
अरे बटेंगे तो कटेंगे, मतलब कि कहने का मतलब है कि हिंदुओं को कौन बांटेगा, हिंदू को कोई बांट नहीं रहा।
कौन काट रहा है हिंदुओं को? काट रहे हैं, बोल रहे हैं हिंदुओं को काट रहे हैं, हिंदू खतरे में है।
अरे नहीं भैया, वो सब जो है सो न कटे उटेगा कुछ नहीं, लेकिन एकजुटता आपस में जरूरी है।
हाँ, तो चुनावी जुमला बोलेंगे इसको।
ना ना चुनावी जुमला, अरे आप जो भी कहिए, आप उतने बड़े नेता का हम कोई विरोध नहीं कर सकते।
बड़कागांव में योगी जी की सभा अभी तुरंत तत्काल में हुई है, लेकिन विपक्ष आपके जो सत्ता में है वो लोग भी सवाल उठा रहे हैं और लोग भी सवाल पूछ रहे हैं कि विस्थापन, बेरोजगारी और कंपनी के खिलाफ एक भी शब्द नहीं बोले योगी जी, ऐसा क्यों?
उनके दिमाग में नहीं डाला गया, योगी जी के दिमाग में इस बात को नहीं डाला गया।
कौन कौन आप भी तो आप भी मन साझा कर रहे थे।
हम भी हम भी थे, लेकिन मेरा भाषण जो है सो योगी जी के आने के पहले ही हो चुका था, इसलिए उनके दिमाग में इसी को नहीं डाला गया।
हाँ, हो चुका था। हम्म।
तो आप नहीं डाले। यहाँ के जो अभी प्रत्याशी हैं, आसू के जो नेता थे वो बीजेपी में आए, उनको आप लोगों ने उम्मीदवार बनाया। यहाँ के जो वर्तमान सांसद हैं वो भी यहाँ पे थे, उसके बाद और भी बहुत सारे लोग मंच पे थे। तो क्या किसी ने भी नहीं बताया उनको कि यहाँ पे विस्थापन का इतना बड़ा मुद्दा है, बेरोजगारी का मुद्दा है, पलायन का मुद्दा है, प्रदूषण का मुद्दा है? जो कंपनी भारत सरकार की महारत्न कंपनी है वो किसी संविधान को मानती ही नहीं, किसी कानून को मानती ही नहीं है।
नहीं
क्या इस चीज़ को अवगत कराना सही नहीं था?
देखिए, कराना चाहिए वो अलग बात है, लेकिन हमारा कहना योगी जी का जो प्रोग्राम हुआ उनके दिमाग में कोई डाल नहीं, डाला नहीं। मेरा जो मैं विस्थापन का मामला उठाया या जो इस क्षेत्र की समस्या उठाया, उनके आने के पूर्व ही उठाया, इसलिए उनके दिमाग में गया नहीं।
लेकिन क्या योगी जी जो मोदी का बात बोल के गए और एक नारा जो उन्होंने लगाया, बटेंगे तो कटेंगे, और फिर इस चीज़ों को विस्थापन के मुद्दा को इतने बड़े मंच से नहीं बोलना, नुकसान हो, हो सकता है बीजेपी को, ऐसा नहीं लगता?
देखिए, विस्थापन का समस्या तो जो स, ये तो इस क्षेत्र के लिए सबसे बड़ी समस्या है, इससे बड़ी समस्या कुछ नहीं हो सकती।
हम्म। वही सवाल लोग कर रहे हैं कि इतनी बड़ी समस्या को कैसे मोदी जी इग्नोर कर दिए।
हाँ, और आ, अब मैं तो बार बार बोल रहा हूँ कि उनके दिमाग में इस चीज़ को डाला नहीं गया।
लोगों का कहना है कि एनटीपीसी को सबसे पहले अपने घर में ऑफिस खुलवाने वाले बीजेपी के विधायक loknath mahto ही थे, इसमें कितनी सच्चाई है?
देखिए, सवाल है कि वो किराया पर ऑफिस खुलवाने में हमारा कोई योगदान नहीं है, हम लोग का कोई नहीं।
हम्म।
देखिए, अगर उस चीज़ को लाइन पर लीजिएगा तो जनता सर्वोपरि है। जब यहाँ कोई कंपनी नहीं था तो यही जसवंत सिन्हा को लाया गया था और नारा लगाता था, पकरी बरवाडीह कोलरी खोलना होगा, खोलना होगा।
जसवंत सिन्हा
हाँ, जसवंत सिन्हा जब आए थे तो उनको यही कह रहा था, सांसद उसमें नहीं थे।
सांसद थे तभी? अच्छा।
हाँ, पकरी बरवाडीह कोलवरी खोलना होगा, खोलना होगा। और जब पकरी बरवाडीह कोलवरी जो है सो आया तो फिर कहने लगे जान देंगे ज़मीन नहीं देंगे, एनटीपीसी को भगाना होगा, भगाना होगा। तब जनता महान है भैया, जनता महान सर्वोपरि है। और एनटीपीसी का ऑफिस वगैरह हमारे घर में नहीं था, अरे हमारे परिवार में था तो हम सबका ठेका थोड़ियों लेके चल रहे हैं।
नहीं नहीं, मतलब जो ह्यूमर है उस ह्यूमर को अगर क्लियर करने के लिए ही हम ये सवाल आपसे कर रहे हैं कि लोग, लोग ये कह रहे हैं कि अगर सबसे पहले अगर barkagaon में कहीं ऑफिस खुला तो वो पूर्व विधायक हैं loknath mahto, उनके संरक्षण में खुला, उनको संरक्षण दिया गया, कंपनी को संरक्षण दिया गया।
नहीं, रिमर रिमर नहीं नहीं नहीं, एकदम बिल्कुल गलत बात है।
एनटीपीसी के खिलाफ चीता सत्याग्रह होती है बाजार टांड़ में, आप भी उसमें शामिल थे, क्या निष्कर्ष निकला उसका?
देखिए, हम लोग का जो डिमांड है, हम लोग का डिमांड देखिए, यहाँ सबसे कोयला है सो दुश्मन है।
हम्म।
हम लोग के ज़मीन पर जो कोयला है वही हम लोग का दुश्मन है। और सच्चाई बात यह है, हमारा डिमांड है
हाँ। हम्म।
कि अगर कोयला है तो सरकार जो है कंपनी को अपना ज़मीन लीज पर दे रही है, हमारा ज़मीन सदा के लिए क्यों?
हम्म।
हमारा भी ज़मीन लीज पर ले।
अच्छा, जीएम लैंड की बात कर रहे हैं आप कि जीएम लैंड जब लीज पे लिया जा रहा है तो रैयतों का जमीन क्यों नहीं लीज पे लिया जा रहा है?
हमारा कहना है कि चाहे रैती हो या गरमजुरबा हो, सबसे पहले जो गरमजुरबा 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 कर रहा है, सरकार की ओर से उठ रहा है। जब हमारा देश गुलाम था उस समय, गुलामी के समय जब अंग्रेज का शासन था तो उस समय जो है जमींदार के माध्यम से, हुक्मनामा के माध्यम से हमारे पूर्वजों ने उसको खरीदा और उसकी जमींदारी रसीद करती थी।
लाइट बंद हो
और जब हमारा देश आज़ाद हुआ तो उन्नीस सौ बावन तिरपन से जो है सरकारी रसीद, वही ज़मीन का सरकारी रसीद कटने लगा और फिर खरीद बिक्री भी हुआ। जब खरीद बिक्री हुआ तो रजिस्टर हुआ, उसको सरकार मान रही गरमजुरबा।
डाउन
इससे दुर्दिन क्या होगा?
लेकिन उसमें कोई निष्कर्ष नहीं निकला।
निष्कर्ष जो है निकला। लेकिन हम जो हम बताते हैं, हम लोग तीन आदमी गए थे चंपई सोरेन से मिलने के लिए। सौभाग्य दुर्भाग्य से चम हम जब वो मुख्यमंत्री बने थे, मुख्यमंत्री थे, हमको लगता है उनको हटने के एक सप्ताह पंद्रह दिन पहले हम लोग गए हुए थे, तो चंपई सोरेन नहीं मिले डेरा पर, तो फिर चले गए हम, समय लेके गए थे।
अभी रिसेंटली जब मुख्यमंत्री चंपई सोरेन बने तब हम्म। हम्म।
फिर हम चले गए बाबूलाल जी के पास। बाबूलाल जी काफ़ी भीड़ में थे। बाबूलाल जी को बुला करके मैंने कहा कि आप लोग जो है, हम लोग बड़कागांव केरेडारी हजारीबाग में जल रहे हैं और आप लोग जो है सो कुछ नहीं कर रहे हैं, और जो है सो गरमजुरा ज़मीन हम लोग को लूटा जा रहा है और आप लोग कुछ ध्यान नहीं देते हैं, दिए हैं। तो उन्होंने स्पष्ट कहा कि लोकनाथ जी, हम अभी पावर में नहीं हैं, हम लोग विरोध कर सकते हैं, हम लोग आंदोलन कर सकते हैं, हम लोग समस्या का निदान नहीं कर सकते हैं। लेकिन उन्होंने कहा कि सरकार में आते ही सबसे पहले गरमजुरबा ज़मीन का समस्या हम समाधान करेंगे।
चंपई सोरेन ने कहा?
नहीं, आपका बाबूलाल जी ने कहा।
हाँ। अच्छा।
उसके बाद हम लोग चंपई सोरेन के पास जो है रात में आए करीब नौ बजे। नौ बजे चंपई सोरेन से मिले भी, सारा वस्तु स्थिति को रखे और हम लोग जो पेपर लिखा हुआ था, लिखा हुआ पेपर दे दिए। और उसके बाद जो है हमको लगता है एक सप्ताह दस दिन के बाद चंपई सोरेन की कुर्सी घसक गई।
लेकिन बाबूलाल मरांडी जब जेबीएम में भी थे तभी भी इस आंदोलन को भी देखा है उन्होंने, अपने खुद से आंदोलन भी देखा है उन्होंने।
वो वो बात नहीं, आंदोलन को देखा है कि आंदोलन में आए भी हैं और उसके बाद आंदोलन के बाद भी मैंने आमंत्रित किया था आपका वहाँ जो हाई स्कूल के मैदान में, वहाँ भी आए थे। तो अब रह गया कि अब एक बात तो कहे हैं, अब तो हमको देखना है, उन पर भरोसा विश्वास तो करना ही है।
राज्य में भी बीजेपी की सरकार रही, केंद्र में भी बीजेपी की सरकार रही, लगातार सांसद भी बीजेपी के ही रहे, लेकिन barkagaon vidhansabha में जनता की जो समस्या है एनटीपीसी के खिलाफ वो जस की तस बनी हुई है, अभी भी बनी हुई है। तो क्या सरकार आने का इंतजार कर रहे हैं कि तभी समस्या दूर होगी?
सवाल है कि जब तक भाजपा की सरकार नहीं आती है तब हम कुछ बोल भी नहीं सकेंगे। ये सरकार से तो चिल्लाते चिल्लाते हम लोग मर रहे हैं। आपको हम बता देना चाहते हैं, टंडवा में ही टंडवा में आपका एनटीपीसी गरमजुरवा का भुगतान कर रहा है रैती मान्यता के तहत, कोडरमा में डीवीसी भुगतान कर रहा है, और जो है सो हजारीबाग में लगता है कि केरेडारी बड़कागांव झारखंड से अलग है।
तो किसको आप मान, किस, किसको दोषी मानते हैं?
ये तो सरकार का आदेश न करना पड़ेगा। हम लोग तो बाहर
तो एक ही सरकार दो जगह पे दो, दो कानून कैसे?
हमारा कहना है कि दो कानून, ये तो यहाँ का विधायक समझे। हमारा कहना है टंडवा में गरमजुरवा जमीन का रैती मान्यता के तहत भुगतान हो रहा है।
डॉक्यूमेंट्स हैं आपके पास?
है?
आप जिस तरह से बोल रहे हैं कि वहाँ पे रेती जमीन का किया गया है, हमने जो यहाँ के जो वर्तमान विधायक थे,
आप आप आपका 2014 का भरत राम का 2014 में भरत राम का चिट्ठी निकला है। वो चिट्ठी में स्पष्ट लिखा हुआ है कि जो चौदह तीस वर्षों से अधिक दिन से जोत कूट रहा है, जिसका सरकारी रसीद निर्गत हो गया है, उसको रैती मान्यता दिया गया। और 2015 में आपका कंपनी का इकरारनामा है, कंपनी का इकरारनामा है, कंपनी और साथ साथ जो है आपका डीसी हजारीबाग के वरीय पदाधिकारी और कंपनी के बीच में एकरारनामा हुआ है। और उस एकरारनामा में कंपनी एक्सेप्ट किया है, डीसी ने तय किया है कि सरकारी ज़मीन का जो है 20 लाख रुपए प्रति एकड़ जो है आपका दाम तय किया गया। और गरमजुरवा जो 30 वर्षों से अधिक दिन से जोत को रहा है उसको भी रैती मान्यता के तहत भुगतान किया जाएगा। जो 30 वर्षों से कम जो है उसको भी लवलीहुड के तहत उसको भी 10 लाख रुपए भुगतान किया जाएगा। ये हमको कहिए, हम अभी पेपर दे देने के लिए तैयार है।
तो लेकिन क्यों ये धरातल पे नहीं उतर रहा है?
अरे भैया, अब रह गया कि ये तो है सबसे बड़ा राज्य के अंदर विधानसभा और देश के अंदर लोकसभा होता है।
किसकी?
ये आवाज़ वहाँ गूंजना चाहिए, ये विधायक को पता नहीं है।
तो लोकसभा अगर विधायक अगर सवाल नहीं उठाए तो लोकसभा में भी तो आवाज नहीं उठा।
ये ये मामला जो है सो राज्य का मामला बनता है, जी जीएम लाइन का हो या ये राज्य का मामला उठता है।
जीएम लाइन। हम्म।
पेपर अगर देखना चाहिए तो हम पाँच मिनट में पेपर निकाल देते हैं।
लेकिन नुकसान तो, नुकसान तो आरोप तो केंद्र सरकार के ऊपर भी रख लग रहे हैं कि अगर विधायक नहीं उठाई तो सांसद भी नहीं उठाए, सांसद में ने, सांसद ने भी अपनी तरफ से कोई प्रयास नहीं किया।
ये मामला जो है राज्यसभा का बनता है।
विधानसभा का,
हाँ, राज्यसभा मतलब विधानसभा, विधानसभा का मामला बनता है, झारखंड विधानसभा।
हम्म, झारखंड विधानसभा का, हम्म,
तो राज्य बिहार का है तो झारखंड का है तो झारखंड विधानसभा का मामला उठता है।
लेकिन इसी बीच जनता का तो नुकसान तो हो ही रहा है ना।
नुकसान का बर्बाद हो रहा है तो जनता बर्बाद हो गई। जो आदमी नहीं कहे अंग्रेज के कार्यकाल में जो हमारे पूर्वजों ने जो है या बाबा अथी विनोबा भावे के माध्यम से जो गरीब लोग थे उसको भूमि दान मिला, आज उसका भी जमीन छीना रहा है।
यहीं जो है आपका चौदह मील में जो हरिजन लोग को ज़मीन मिला है, कंपनी जो है सो लूटने के लिए चला आया। हम अगर नहीं रहते तो लूटा जाता, हम अड़ गए और नहीं होने दिए।
लेकिन इसी तरह से सब जगह पे क्यों नहीं होता? गरमजोरा जमीन तो सिर्फ बरवाडीह में तो नहीं है। गरमजोरा जमीन तो पूरे बड़कागांव प्रखंड की बात करें तो जहाँ पे अभी अगर पकरी बरवाडीह कोल खनन परियोजना चल रहा है, करीबन सत्ताईस से अट्ठाईस गांव विस्थापित होने वाले।
और और एक बात बता देते हैं, झारखंड सरकार ने गरमजुरवा ज़मीन पकरी बरवाडी में 20 एकड़ 12 डिसमिल ज़मीन दिया है, जो लीज पर दिया है।
हम्म।
और लीज का रेट सुनेंगे, आठ लाख उनचालीस हज़ार दो सौ सड़सठ रुपये प्रति एकड़ प्रति वर्ष।
किसने दिया?
झारखंड सरकार ने दिया कंपनी को लीज पर।
अभी रिसेंटली,
रिसेंटली नहीं, ये हमको लगता है कि सात आठ साल पहले।
सात आठ साल पहले। तो सात आठ पहले तो फिर रघुवर दास की सरकार रह गई।
अब चाहे जिसकी भी सरकार हो, सरकार जिसकी हो उससे हमको मतलब नहीं है, लेकिन इस क्षेत्र की ये है सरकार जब उसको दे, दे, लीज पर दे रहा था, हमारा ज़मीन लीज पर क्यों नहीं है?
लेकिन रघुवर दास जब लैंड बैंक बना रहे थे,
हमारा कहना है कि रघुबर दास रहे या कोई दास रहे, हमारा कहना है कि सरकार चाहे जो भी हो, लेकिन सरकार ने उसको लीज पर दिया था, हमारा ज़मीन लीज पर क्यों नहीं?
हम्म, तो आप आप तो अपनी ही सरकार का विरोध कर रहे हैं।
अपनी सर, सरकार कोई हो, विरोध हमारा कहना है कि जनता, हम जनता के जब प्रतिनिधि हैं, जनता के सेवक हैं, तो हम जनता हित की बात करेंगे कि सरकार हित की बात करेंगे?
तो रघुवर दास जिसमें लैंड बैंक बना रहे थे उसमें विरोध क्यों नहीं किया था बीजेपी ने?
मैं उनको भी नहीं छोड़ा,
हम्म।
मैं उनको भी नहीं बख्शा हूँ।
लैंड बैंक बनाकर नुकसान हुआ या फायदा हुआ कंपनी को?
लाइन बना बना करके नुकसान, पब्लिक का नुकसान हुआ।
तो इसके विरोध में क्यों नहीं सांसद सांसदों ने आवाज नहीं उठाया?
अरे भैया, मैं उनको भी नहीं कहा कि उनको भी नहीं मैं बख्शा हूँ।
हम्म। लेकिन हकीकत में वो चीज आई नहीं ना जमीन पर। आपने विरोध तो किया, आपने पार्टी के खिलाफ जाकर आप खड़े हो गए, लेकिन उस धरातल पे तो चेंज तो नहीं हो पाया।
हम पार्टी के खिलाफ नहीं खड़े हो गए, हम जो है जनता के समर्थन में, जनता के उचित उचित मांग के लिए खड़े हो गए।
हम्म। हम्म।
हम तो उनका गए थे अथी पर, हमारे साथ जो है सो बड़का गांव के लोग भी गए हुए थे।
अच्छा, एक लास्ट सवाल, इससे पहले रघुवर दास की सरकार रही, उस समय आप कह रहे हैं कि हमने प्रयास किया। अगर अभी झारखंड में अगर बीजेपी की सरकार बनती है तो कैसे करेंगे इसको आप? समस्या तो वही है जो पांच साल पहले था, अभी भी समस्या वही है, इसको कैसे आप करेंगे निपटारा?
हमारा कहना मतलब है, जब किसी आदमी पर विश्वास करना ही पड़ता है, हर इंसान को किसी पर भरोसा विश्वास करना पड़ता है।
हम्म। हम्म।
मैं बाबूलाल जी से के पास, मैं बताया ना कि बाबूलाल जी के पास हम लोग तीन थे, एक जुगनू सिंह थे, एक दामोदर सिंह थे, एक मैं था। उन्होंने स्पष्ट कर दिया कि और जो आपका सूचना अधिकार के तहत जो यहाँ ज़मीन दिया गया है लीज पर, सूचना अधिकार के तहत वही निकाले हैं। उनकी, उन्हीं के अनुसार अथी पर क्या कहते हैं, जो मंग-, मंगाए हैं वही मंगाए थे।
मतलब आपका कहने का मतलब अगर बीजेपी की सरकार बनती है तो इसमें पहल किया जाएगा, लैंड बैंक हटाएंगे आप?
एकदम पूरा पहल होगा।
हम हटाएंगे, अब हम विधायक न रहेंगे तो हम थोड़ी हटाएंगे।
नहीं, आप आप कह तो सकते हैं कि आप अगर एक अगर हम बड़कागांव की बात करें तो भीष्म पितामह माने जाते हैं बीजेपी के, कि आप किससे राय लिया जाता है, आपसे मशवरा लिया जाता है।
हमारा हमारा कहना है, हमारा कहना एक ही लाइन से बताते हैं, गैरमजरूबा ज़मीन का समस्या समाधान होगा और नहीं तो जनता के हित के लिए चाहे सरकार में कोई भी हो, उसका जो है सो हम उसके साथ हैं।
हम्म। एक और लास्ट सवाल है, कट ऑफ डेट का मुद्दा बहुत अभी चल रहा है फिलहाल। जब ये कट ऑफ डेट रखा गया था उस समय आपने उसका विरोध क्यों नहीं किया?
क्या दिक्कत है?
2016 का कट ऑफ डेट रखा गया, अगर 2016 में अगर जिसका 18 साल हुआ है उसी को मुआवजा मिलेगा, उसी को विस्थापन मिलेगा, अन्यथा नहीं मिलेगा। तो ऐसे कम से कम 300-400 युवा हैं जो विस्थापन से वंचित हो गए हैं। पकरी बरवाडीह कोल खनन परियोजना में जब उरुब और इतीज का जब खदान खुल रहा था उस समय एक, एक समन्वय बनता है उरुब और वहाँ के लोगों का कि 2016 कट ऑफ डेट रख दिया जाए। कुछ पत, इसमें कुछ आइडिया है आपको?
हमारा कहना है कि जिसको जिसको दर्द है उसको आगे आना चाहिए, लेकिन उन लोग एकजुट माने कोई कंपनी का दलाली करेगा, कोई कुछ करेगा तो समस्या का समाधान होगा।
हम्म। हम्म।
एक बार मैं तो कहा था कि इसका चक्का जाम कर दूंगा, कंपनी का चक्का जाम कर दूंगा, समस्या समाधान नहीं होगा तो।
हम्म।
लेकिन जो है सही बरवाडीह में हम देखे कौन कौन जो कंपनी के दलाल हैं सब हमारे विरोध में आ गया रोड पर। तो मैंने सोचा जिसके लिए मैं चिल्ला रहा हूँ, जो बोले थे ना जगदेव बाबू कि जिसके लिए जो है सो हम माने ये हैं वो सोया हुआ है, और जो जिसके समर्थन में हम कर रहे हैं वो जो है सो जगा हुआ है।
कर रहे हैं, हाँ। लेकिन
उसी तरह से जो है हम जिसके लिए जो है सो मर रहे हैं वो हमारा विरोध कर रहा है।
लेकिन लोग कहते हैं कि नेता लोग की एंट्री होती तो नेता लोग आंदोलन को बेच देते हैं।
हाँ, वो मत सोचिए loknath mahto बेचे वाला नहीं है।
नहीं नहीं, हम नहीं कह रहे हैं, लोग कहते हैं कि आंदोलन, हाँ।
अरे लोग लोग जो है सो हजार तरह का कहे, उसमें loknath mahto नहीं है।
हम्म।
loknath mahto को loknath mahto को कोई खरीद नहीं सकता है, इतने बात बताते हैं।
जब हम हम फील्ड में घूम रहे हैं,
कंपनी तो बहुत को खरीद लिया, loknath mahto जाके पता लगाइए ना, हिम्मत है कंपनी को खरीदने का।
एक एक लास्ट सवाल है, क्या विस्थापन का जो समस्या है बड़कागांव में सही से लोगों को विस्थापन आने वाले समय में किया जाना संभव है? आपकी नज़रिए से क्या लगता है?
नहीं नहीं, देखिए मैं भाषण में भी बोला था, कानून की धज्जियां उड़ रही है।
हम्म। कौन उड़ा रहा है?
अरे हम तो अभी वर्तमान सरकार को नहीं कहेंगे, कानून की धज्जियां कैसे उड़ रही है। जब कानून बना हुआ है 2013 का भूमि अधिग्रहण कानून, और यहाँ जो जानते हैं पकरी बरवाडीह में जो है कौन कानून लागू है, अठारह सौ चौरानवे का कानून लागू है। अठारह सौ चौरानवे का भूमि अधिग्रहण जब अंग्रेज का ज़माना था, उस समय अंग्रेज ने जो कानून लाया था वही कानून आज भी जो है सो बड़कागांव में चल रहा है।
तो इसमें तो दोनों को बैठ के इसमें समाधान निकालना चाहिए, केंद्र और राज्य।
उसमें जो है हम हम कंपनी से इस चीज़ की चर्चा की, इस चीज़ की बात किए कि भाई जो है सो जब आप 2013 का अथी अठारह सौ चौरानवे का भूमि अधिग्रहण कानून क्यों लागू किए हुए हैं, आप हमको बताइए। तो कहता है कि इसके पहले हम 2013 के पहले हम यहाँ शिफ्ट कर चुके थे, समझ गए? अब यहाँ जो है, जैसे अभी गोंदलपुरा में जो कंपनी आई हुई है, उससे एक दिन कोई आदमी आया हुआ था, उसका अफसर को हमारे पास आया हुआ था, हम तो वो बोला कि हम 2013 का भूमि अधिग्रहण कानून लागू करेंगे। मैं उसके साथ डिस्कस किया, हम कहे आप लागू कर नहीं सकते हैं। तो बोल कैसे? हम के 2013 का भूमि अधिग्रहण कानून बोलता है अति उपजाऊ ज़मीन बहुफसली ज़मीन किसी कीमत में नहीं ले सकते हैं।
हम्म।
क्या आप उसको रोक मानेंगे आप? दूसरा कानून क्या बोलता है कि जो सरकारी दर का चार गुना उसको मिलेगा, तो सरकारी दर का चार गुना वहाँ का रेटे कम होगा। जैसे यहाँ जो है आपका, अगर कंपनी के अनुसार यहाँ लॉस हो रहा है बड़कागांव के लोगों को, बरवाडीह के लोगों को, लंगातों के लोगों को,
हम्म। जुगरा चेपा आ रहा डाड़ी सिंदवारी सब।
उधर का रेट कम था, जो सरकारी आपका कवाला रजिस्ट्री होता है ना, उसका चार गुना है, ये बाजार का चार गुना नहीं है।
हम्म। हम्म। सरकारी रेट।
हाँ, सरकारी रेट का। तो हमारा कहना मतलब है कि आप जो है सो हम साफ कहे कि जब बहुफसली ज़मीन को किसी कीमत में नहीं लेना है। और एक और चीज़ है, जब तक उद्योग वहीं लगेगा जब उस क्षेत्र की जनता जो है पचहत्तर प्रतिशत कंपनी खोलने के समर्थन में नहीं आएगा तब तक नहीं खुल सकता है। तो कंपनी जोर जबरदस्ती क्यों कर रही है?
तो बीजेपी का क्या स्टैंड है? गोंदलपुरा कोल खनन परियोजना खुलना चाहिए नहीं खुलना चाहिए?
हमारा कहना है कानून का पालन होना चाहिए, कानून जो बोलता है उसको पालन होना चाहिए।
हम्म।
कानून क्यों बना है? तो फिर कानून के पत्ती को आग लगा दीजिए।
हम्म।
कानून जो आपका बोलता है 2013 का भूमि अधिग्रहण कानून बोलता है, कानून पढ़ के देखो, उसको लागू करो।
तो स्टैंड मतलब अगर कानून अगर नहीं पालन करेगा तो गोंदलपुरा कोल खनन परियोजना नहीं खुलेगा, ये बीजेपी का स्टैंड है।
हमारा कहना है कि कानून के तहत तो गोंदलपुरा कोल बोल सकते, जब वहाँ पाँच प्रतिशत जनता भी कंपनी के समर्थन में नहीं है तो कंपनी अगर कर रहा है तो ज़बरदस्ती कर रहा है।
फिलहाल आप सुन रहे थे barkagaon vidhansabha से पूर्व विधायक हैं loknath mahto जी, जिस तरह से कह रहे हैं कि यहाँ पे कानून की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं और यहाँ पर जब तक अगर कानून का पालन नहीं होगा तब तक सही ढंग से लोगों को विस्थापित नहीं मिलेगा। फिलहाल आप क्या सोचते हैं, इन्होंने जो कहा उसके बारे में आप क्या सोचते हैं, क्या समझते हैं, कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें। मेरा नाम है अमित और आप देख रहे थे the panchayat news. जोहार।